Welcome friends, welcome in YouTube channel Shiv consultancy के यूट्यूब चैनल में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको एक अलग टॉपिक बताने जा रहे हैं कि अगर हाउसिंग सोसाइटीज़ में या फिर अगर आप आपका घर कहीं भी rent पे देने जा रहे हैं तो एग्जैक्टली उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या होते हैं। बिकॉज़ कई बार सिटी में लोग घर rent पे लेते हैं या घर rent पे देते हैं, लेकिन कई बार उसकी पूरी प्रोसीजर पता ना होने की वजह से बाद में थोड़ा सा हरी भरी सिचुएशन हो जाती है। तो ऐसे सिचुएशन से बचने के लिए और आपका घर सेफली किसी हाथ, किसी के हाथ में सौंपने के लिए ये प्रोसीजर आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको रूल्स एंड रेगुलेशन पता चल जाएंगे कि एग्जैक्टली society कौन से रूल्स को फॉलो करती है या कौन से रूल्स एंड रेगुलेशन है जिसको फॉलो करना चाहिए। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं गंवाएंगे। सबसे पहले आपका जो tenant आने वाला है उसका पुलिस वेरिफिकेशन करवाना बहुत ही ज़रूरी है। अभी आप जब लोग पुलिस स्टेशन में जाएंगे तो वहाँ पे थोड़ा सा इजी प्रोसेस होता है। अगर उनको आप थोड़ा फार जो उनका नॉमिनल चार्जेस है वो दे दोगे तो उनका एक फॉर्मेट रहता है जिससे उन्होंने tenant ने जितनी भी इंफॉर्मेशन दी है क्या वो करेक्ट है कि नहीं है, आपको वो सारा वेरीफाई करके दे देंगे। तो उससे आपका काम आसान हो जाता है क्योंकि पुलिस वेरिफिकेशन है तो उसके साथ उनका जो स्टैम्प वगैरह वो वेरीफाई करके देते हैं और इवन सारी इन्फॉर्मेशन आपको चेक करके देते हैं ताकि आप थोड़े श्योर हो जाते हैं कि जिस भी व्यक्ति को या जिस भी कपल को आप रखने जा रहे हैं उनका वेरिफिकेशन हो चुका है और आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। इसके बाद आपको उनके जो आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ भी लेने हैं। अगर वो इस शहर के नहीं है और उनका नेटिव प्लेस अगर दूसरा है तो वहाँ का भी एड्रेस प्रूफ आप लेके रखिए, बिकॉज वो आपके सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए अच्छा रहेगा। और अगर आप flat rent पे लेने जा रहे हैं तो प्लीज़ इसको सबको सबमिट करें और जो आपके ओनर है उनके साथ कोऑपरेट करें। उसके बाद आप लोग रेंट एग्रीमेंट जो भी आपका फॉर्मेट है, जो भी आपका म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, उसके बेसिस पे आप लोग बना सकते हैं। अभी ये बनाने के बाद कई लोग क्या करते हैं कि पैसे बचाने के चक्कर में उसको सिर्फ नोटराइज करते हैं या सिर्फ एक फॉर्मेट बाज़ार में मिलता है जो बना बनाया फॉर्मेट रहता है उसमें सिर्फ हाथ से लिखना होता है, वैसा वाला फॉर्मेट यूज़ करते हैं और एग्रीमेंट बना के society में सबमिट करते हैं। लेकिन ये रॉन्ग है। रॉन्ग इसके लिए है बिकॉज ये लीगली एक तो एविडेंट नहीं माना जाता। एक्चुअली अगर आप register करने जाओगे तो आपको फॉर्मेट्स तो गूगल पे भी मिलेंगे और आपको सिर्फ register करवाना है, तो इसको भी आप थोड़ा सा खर्चे को कम कर सकते हैं। बट लीगली अगर आप मानोगे तो आपको उसको register ही करवाना चाहिए आपके एग्रीमेंट को। ये बहुत इजी है, थोड़ा सा पैसे में हो जाता है, उतने चार्जेस लगते भी नहीं। लेकिन आप पैसा बचाने के चक्कर में प्रॉब्लम क्या होता है, कल को अगर कुछ प्रॉब्लम हो जाए, मीन्स वो tenant है, अगर उसका कुछ क्रिमिनल रिकॉर्ड हो या फिर अगर वो कुछ करता है, कभी-कभी क्या होता है कि एक ही tenant को लोग चार पाँच सालों तक रखते हैं या सालों साल रखते हैं, उसको चेंज भी नहीं करते, तो उस केस में फिर वो आपकी प्रॉपर्टी का मिसयूज़ अगर करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं, बिकॉज आपका उस पर कुछ कंट्रोल नहीं, आपने register रेडी नहीं करवाया है या फिर रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया, ऐसे ही रहने दे रहे हैं, तो बाद में society भी भूल जाता है कि flat किसका भाई, ये जो tenant है उसी का शायद flat है। फिर कई बार ऐसे केसेस हुए हैं, अगर आप केस स्टडी देखोगे गूगल पे तो ऐसे कई सारे केस स्टडीज़ मिलेंगे कि जिसका बाद में मिस यूज़ हुआ है तो बाद में हड़प लेने की कोशिश भी tenant ने की है। तो बेटर रहेगा कि आपका जो पीरियड है एग्रीमेंट का वो उसमें इंडिकेटेड रहे और आप उसको रजिस्ट्रेशन ही करवाएं, ये आपके सबके लिए सेफ है। इसके बाद आपको क्या करवाना है कि जो आपकी मैनेजिंग कमेटी है, ये मैनेजिंग कमेटी को आपको tenant से मिलवाना है कि मैं ओनर हूँ और ये जो है tenant ये इतने इतने पीरियड के लिए रहने वाले हैं। अभी कई बार क्या होता है कि एग्रीमेंट बनाते समय ग्यारह ग्यारह महीने का पीरियड था, लेकिन अगर आप तीन साल के लिए दे रहे हैं तो उसमें स्पेसिफिक पीरियड और स्पेसिफिक जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है वो डाल के ही आप एग्रीमेंट बनाएं और आपकी जो society है उसको भी समझाएं कि आप कितने दिन के लिए, कितने पीरियड के लिए रखने वाले हो। कई सोसाइटीज़ क्या करती है कि उसमें उनका एक बना बनाया फॉर्मेट रहता है चेकलिस्ट के जैसा, जिसमें वो लोग tenant की सारी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं और अगर एम एम सी को ये tenant में अगर कुछ प्रॉब्लम लगता है या ऐसा लगता है कि ये बाद में जाके प्रॉब्लम करेगा तो वो आपको इन्फॉर्म करते हैं, अगर नहीं है तो वो इजीली एक्सेप्ट कर लेते हैं। लेकिन ये मीटिंग करवाना ज़रूरी है बिकॉज आप वहाँ पे रहते नहीं हो या फिर जो आप आपका flat rent पे देने जा रहे हो आप वहाँ पे रहने वाले नहीं हो, society में ये लोग रहने वाले हैं। और अगर मैनेजिंग कमेटी को आप इंट्रोडक्शन ही नहीं करवाओगे, कल को कुछ भी प्रॉब्लम हो जाएगा तो आपको कमेटी हेल्प नहीं करेगी, आपकी society हेल्प नहीं करेगी, फिर आपको ये सारी चीज़ें कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। इसके लिए ये इंट्रोडक्शन मीटिंग बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आपने जो भी पुलिस वेरिफिकेशन और आईडी प्रूफ और आपका rent एग्रीमेंट है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप कमेटी के पास जमा कर दें, society में ऑफिस में जमा कर दें और आप उसका एक्नॉलेजमेंट भी ले लें, ताकि आप भी सेफ हो गए और society के पास सारे डॉक्यूमेंट चले गए तो उन लोगों के पास भी, वो लोग भी सेफ हो गए कि सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ चुकी है। अगर आपकी सोसाइटीज़ में कोई, कोई ऐसे मेजर रूल्स है, रेगुलेशन है, पार्किंग से रिलेटेड हो सकते हैं या बाहर बिलोंगिंग्स रखने की वजह से हो सकते हैं या और भी कई जो रूल्स हो सकते हैं, वो सारे रूल्स आप आने वाले tenant को समझाएं ताकि बाद में कुछ भी डिस्प्यूट्स क्रिएट ना हो। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि society खुद के रूल्स वो tenants को समझाती नहीं है और बाद में प्रॉब्लम होने के बाद फिर झगड़े होते हैं, डिस्प्यूट होते हैं, फिर ओनर को तकलीफ होता है क्योंकि ना वो tenant को जाने दे सकता है ना वो society को आर्ग्यू कर सकता है। तो बेटर है मैनेजिंग कमेटी, या अगर मैनेजिंग कमेटी नहीं भी बोल रही है तो ओनर खुद भी उनको रिक्वेस्ट करे कि जो भी आपके रूल्स एंड रेगुलेशन है वो tenant को समझाए, ताकि उनको भी ये पता चले, वो अवेयर रहे और जब भी वो रह रहे तो उसमें वो प्रिकॉशन ले सकते हैं। ये सारा होने के बाद इतनी ही प्रोसीजर है, ज़्यादा बड़ी प्रोसीजर तो है नहीं। क्या था, आपको एक तो पुलिस वेरिफिकेशन करवाना है, आपके रजिस्ट जो आपका एग्रीमेंट है, एल एल एग्रीमेंट या tenant एग्रीमेंट, उसका रजिस्ट्रेशन करवाना है, कमेटी से मिलवाना है और आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स है tenant के वो सारे आपको society ऑफिस में जमा कर दें। दैट्स इट, इतनी छोटी प्रोसीजर है बट उतनी ही इंपॉर्टेंट स्टेप्स है, इसको फॉलो कीजिए जब भी आप flat rent पे देने जा रहे हैं। हम लोग मुंबई में और पूना में कई सोसाइटीज़ में अभी सर्विस दे रहे हैं और मुंबई में अगर आप देखोगे तो वेस्टर्न में भी है हमारे पास, नवी मुंबई भी की कई सोसाइटीज़ हैं। तो अगर आप आपकी society को मैनेज करना चाहते हैं या अकाउंट से रिलेटेड या टैक्सेशन रिलेटेड, लीगल रिलेटेड अगर आपको कुछ भी सर्विसेज चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इसको लाइक करना और शेयर करना ना भूलिए। छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा, ताकि नए जितने भी वीडियोज़ आने वाले हैं उसके सबके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। So thank you, thank you for watching this video.